हुआ हुआ दोस्तों कैसे आप लो उमीद करता हूं आप लो बहुत अच्छ होंगी आज का टॉपिक है कि हम अपने दिमाग को तेज कैसे करें आज का वीडियो थोड़ा लंबा जरूर हो सकता है लेकिन मैं आपको गैरिंटी दे रहा हूं आपने बिंस्किप की वीडियो देखो प्रिये क्या आपको पता है हमारा दिमाग का तेज होना और शरी का स्वास्त होना कितना जरूरी है चले इसी बात को मैं कहानी के जरीए बताता हूं कनू और मनू नाम के दो दोस्ते दोनों को अपने-पने हथियार से एक साइस के पेड़ को काटने बोला अब यह प महनत समान होते हैं आपको पता है हमारे असफल होने की वज़ा हमारा नसीब नहीं बलके हमारे हत्यार है दिमाग और हमारा शरीच प्रियर अगर हम हमारे इनी हत्यार को बिना शाप वाले रखकर वेडर्य रूपिज जिंदीगों को काटेंगे तो कैसे चलेगा और यही वजा होती है, हमारे असफलता की कैसे चलिए समझाता हूँ जैसे कि अगर हम हमारे कोई भी काम बिना concentrate के साथ करते हैं तो वो काम कैसे सफल होगा इसलिए कोई भी काम से करने से पहले, ये सीखना हो की concentration कैसे बढ़ाते हैं इसले तो कहते हैं कि दिमाग रूपी हतियार को शाप करना आदमिश्वाँ बढ़ाना, कॉंसिरेशन बढ़ाना, स्ट्रेस को खत्म करना, दिमाग दिश करना, Myड Junior करना यही सब हमारे दिमाग रूपी हतियार को शाप बनाता है और योगा, कसरत, दोड़ना, हेल्थी खाना खाना आदी हमारे शेडिर रूपी हतियार को शाप करता है सौवे वेकरने ने भी कहा था कि एजुकेशन का मतलग फैक्ट और जानकारी लेना नहीं है बलकि दिमाग कोंसेट करना है क्योंकि एक बार आपका दिमाग केंदरित हो गया तो फिर फैक्ट और जानकारी लेना दिमाग के लिए बच्चों अखेली हो जाएगा दिमाग कमजोर क्यों होता है और कमजोर दिमाग तेज कैसे बनाए लड़कों के दिमाग की कमजोरी का सबसे बड़ा कारण होता है हस्त महतुन कन्न या पॉन की आदत हस्त महतुन या पॉन की आदत हमार दिमाग पर क्या असर जालती है देखो प्रेयर क्या आपको पता है इंडिया वाले कितने शरीफ है 55% 11-13 साल के बच्चे और 60% 14-15 साल के बच्चे पॉन देखना शुरू कर देते हैं अब आप खुदी सोचो इन बच्चों की दिमाग में कैसे विचा रहेंगे देखो प्रिये नॉर्मल हम ऐसा सोचते हैं कि हमें एडिक्चन सिर्फ सिग्रेट डारू यही सब लोगों का होता है लेकिन ऐसा नहीं है यह वीडियो गेम्स खिलने का जंक फूट खाने का यह पॉन वीडियो देखने का भी एडिक्चन हो जाता है कैसे चलो समझाता हूँ एडिक्चन किसे कहते हैं जब कोई वस्तु का यूज करने से हमारे दिमाग में बदलावाने शुरू हो जाए जिसके कारण हम उसे फिर से करने के लिए प्रेरित हो जाए और चाहते हुए भी छोड़ना सके उसे एडिक्चन कहते हैं जो जानते हो भी ऐसी चिज़े करने पर हम मजबूर हो जाते हैं देखो प्रेह हमारा दिमाग अलग अलग केमिकल छोड़ता है किसके वजह से हम अलग-अलग emotion फिल कर पाथे हैं अगर दिमाग एक chemical छोना बन कर दे तो हम emotion या बिना feeling वाले robot ही बन जाएंगे इन chemicals में एक chemical है dopamine food sexual activity या जब हमें अच्छानक से कोई reward मिलता है तब dopamine chemical रिलीज होता है और इस chemical के release होते ही कमाल की feeling का एहसास होता है dopamine chemical एक और काम करता है जो चीज हमें करने में मज़ा आते हैं वो उसे दोबारा करने के लिए हमें प्रेरित करता है जिसे एक बार पॉन देखा और मज़े आए तो dopamine chemical इसे दोबारा करने के लिए ज़रूर प्रेरित करता है इस तरह डॉपामिन हमें मज़े करने के लिए प्रिरित करता रहता है और हम ना चाहते हुए भी वो कर बैठते हैं और धेर धेरे ये हमारा नशा बन जाता है पॉन देखने में दिक्कत क्या है? जैसे कि पढ़ाई, म्यूजिक सुनना, डांसिंग, घूमना, एक्सेक्टरा तब भी हमें अच्छा मैसूस होता है और डॉपामिन केमिकल रिलीज होता है और जब हम पॉन वीडियोस देखते हैं तब भी अच्छा मैसूस होता है और dopamine chemical release होता है लेकिन दिक्कत इस बात की आती है कि पॉन देखने से normal से 3 गुना जादा dopamine release होता है और जब कोई पॉन देखते देखते हसमेतुन करता है तब 5 गुना dopamine release होता है इसलिए ऐसा समय पर अपने आपको काबू नहीं कर पाते हैं इतना सारा dopamine release होता है तो दिमाग को कुछ गड़वरी लगती है और दिमाग खुदी dopamine और dopamine receptor कम करने लगता है इसलिए जिस पॉन को देखकर हमें मज़ा आते थे अब वही बोरिंग लगने लगता है लेकिन हमें चाहिए होते हैं मज़े इसलिए पॉन साइट में और अलग-अलग कैटिगरी और हिंसक पॉन देखने लगते हैं ताकि दिमाग जादा dopamine release करें और हमें और मज़ा मिले डॉक्टर और neurologist का कहना है कि dopamine receptor का कम होना यही किसी भी चीज़ का addiction का सबसे बढ़ लक्षन होता है अब इतना सारी dopamine release होने के चलते हमें life के बाकी सारे चीज़े बोरे लगने लगती हैं सिवाए पॉन के क्योंकि दिमाग बाकी साइगी चीरों में इतना dopamine release कर ही नहीं सकता जिसके चलते हमें depression, overthinking जैसे दिक्कते पैदा होने लगती हैं रुको जरा, पॉन addiction का सबसे बढ़ लुक्सान तो भी बाकी है, dopamine की इतनी जादा मातरा के चलते हैं दिमाग का prefrontal cortex नाम का हिस्सा कमजर हो जाता है, prefrontal cortex का काम self control करना, सोचना, कोई decision लेना, यह सब होता है, जब दिमाग का यही हिस्सा कमजर हो जाएगा, तो आप कैसे अपने आपको control कर सोखोगे, और नहीं आप कुछ बड़ा सोच सकोगे, मतलब आपकी पूरी लाइफ का control आपके हाथ से निकल जाएगा, अब self control खोने के बाद एक छोटी से जिंगारी भी आपके दिमाग में dopamine की आग लगा देगी, जैसे कि अगर YouTube या Instagram पर जड़ा से भी आप hot या sexy post देखेंगे, तो आप सिधा पॉन साइट पर चली जाएंगे, कैसे पॉन एडिक्शन छोड़े, देखो प्रिया, अगर आप एक पॉन एडिक्ट हो और आपके दिमाग का prefrontal cortex कमजोर हो चुका है, तो पॉन एडिक्शन से छुटकारा पाना मुश्किल है, लेकिन नामुम्किन नहीं, मैं से कुछ आप को टिप्स दूँगा, जिसे फॉलो कर गे, आप अपनी किसी भी लत को छोड़ सकते हो, पहला है, अपने दिमाग को रिसेट करो, अपने दिमाग को रिसेट करने के लिए, कम से कम आपको एक मन्त हर एक सेक्स्वल एक्टिविटी से दूर रहना होगा, जैसे कि हस्त मैं तो पॉन विडियो डिलेट कर दो, ऐसा करने से आपके दिमाग को ऐसा मेसेज मिलता है, कि आप पॉन छोड़ने के लिए एकदम सीरियस हो, तिसरा है, अपनी जगा बदलो, मतलब आपका कोई ऐसा प्राइवेट प्लेस है, जहां आप पॉन या मास्रबिशन करते हो, उस जगा को छोड़ दो, और अगर हो सके तो अपने काम ऐसी ही जगा करो, जहां पॉन या मास्रबिशन नहीं कर सकते, क्योंकि ज़्यादा बच्चे पढ़ाई करने तो जाते हैं, लेकिन समझ रहो ना, क्या कर बैटने हैं, एक्सराइस करें, एक्सराइस करने से दिमाग के साथ शह मनपसंद क्रेटिव काम करने में बदल दो, जैसे कि वीडियो एडिटिंग, पजल सौड करना, रिडिंग एच्सरा, ऐसे करने से एडिक्शन छोड़ने में बदद तो मिलेगी, साथ साथ आपके दिमाग के शापनेस भी बढ़ेगी, साथवाया ध्यान, मेडियेशन, मेड इन देव आर जी की वीडियो देखने की सला देता हूं, और खास करके तो अचारे प्रशान जी की वीडियो ज़रूर देखे, इन अचारियों की वीडियो देखने से आपका आत्मिश्वास बहुत बढ़ जाएगा, और इन दोनों अचारियों की वीडियो में काफी देखने को मिलता है modern science कहता है कि रोजाना एक इंसान को average 7-8 गंटा सोना चाहिए लेकिन कई ऐसे intelligence लोग है जो स्रिफ और स्रिफ 3-4 गंटे ही सोते थे जैसे निकोला टैसला और एक तरव हम हैं जो कि 7-8 गंटे सोते हैं लेकिन फिर भी गदे की गदे रहते हैं इस नाइन साफी की वज़ा है डेप स्लिफ गहनीन का देखो प्रेयर जब हम गहनीन में होते हैं तब हमारे दिमाग में कुछ पावफुड हार्मोन रिलेज होते हैं जैसे कि इन विचारों का भी कचम कच्रा को निकलता है कि रूटार को निखाने के लिए ना जरूरी होता है जैसे हमरे में में लेश्प 3 इुकरन बहौत पावर और सिखने की शम्ता बहुत कम हो जाती है क्योंकि बिकार नहींत के कारण दिमाग जानकर रिकूर ठीक से प्रोसेस नहीं कर पाता देगो परे हम जो दिन बर देखते हैं या सुनते हैं या जो सूसते हैं वो दिमाग के एक हिस्से हिप्पो कमपस में शौर्ट टैम मेम और इसे लॉंग टर्म मेमोरी में बदला जा सके इसलिए प्रिये आप दिन बर जितने जादा इंफॉर्मेशन लेंगे रात को दिमाग उतने ही देर लाएगा उस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने में और जितने कम इंफॉर्मेशन लोगे उतना ही जल्दी ये प्रोसेस ह अगर आप रात को सुने से पहले अपने जीएफ या बीएफ से जितना वाबुश होना करोगे उतने ही आपका दिमाग ये फालतो इफ्वर्मेशन को प्रोसेस करने में अपना टाइम और एनरजी बरबाद करते रहेगा आप ऐसे फालतो कछरे को पालने से नीन भी बेगार आ प्रिया आपको क्या पता है कि मुबाइल और मुबाइल टावर से निकलने वाले रिडिएयेशन आपको कितना नुकसान पहुचा सकती है हार मोबाइल के user manual में साफ साफ लिखा होता है कि मोबाइल को अपने शारी से दूर रखे और आपको अपने मोबाइल को इस रעל से ग्लिमो कैंसर हो सकता है इसलिए जब बाबु सुना मोना करने के मन करें तो हैंस अफरी का इस्तमाल करें क्योंकि लाउट स्पिकर का इस्तमाल तो आप करेंगे ही नहीं स्टुडेंट पर हुई एक स्टेडी के मताबिक जिस स्टुडेंट के आसपास रात को मोबाईल या वाइफा राउटर था वो स्टुडेंट अगले दिन एक्जाम में ठीक से कॉंसरेट नहीं कर सके स्लीप पॉजिशन आपको नॉर्मन लग सकता है लेकिन यह बहुत एफेक्टिव है सुपायन पॉजिशन या प्रोन पॉजिशन में सूने सापका दिमाग क्लिमपैठिक सिस्टम तीजी से काम करता है यह वही सिस्टम है जो आपकी दिमाग में कचर निकालता है और लेफ् इस श्लोक बताऊंगा जो विग्यान के आने के कई साल पहले ही लिखा गया था उदक शीराना सुपेद तता प्रतेक शीरा नचा फ्राक शीरास्तु सुपेद विद्वान थ्वा धक्षिंट शीरा इस श्लोक में साफ साफ लिखाए कि विद्वान लोगों को कभी भी अपना सर उत्तर या पर्शिम दिसा में रखकर नहीं सुना चाहिए चलिए देखते हैं ऐसा क्यों कहा गया है उत्तर दिसा में सर रखकर सुने से दिमाग कमजोर होता है प्रिये क्या आपके दिमाग में सवाल आया है कि हमारा हाट उपर की ओर क्यों नहीं है मतलब हमारे शरी की ब पास तो खुन असानी से पहुच जाता है क्योंकि गुरुत्वाकृशन बल खुन को नीचे की और खिषता है अब दिक्कत यहां आती है कि जब खुन को दिमाग की और भीजना होता है क्योंकि गुरुत्वाकृशन बल खुन को नीचे की और ही खिषता है तो हार्ट को तक खुन का पहुचना आसान हो जाता है अब एक बार सोचो कि हमारा हाट शरीर की नीचे हिस्सी अब बीच में होता तो हमारा हाट दिमाग तक खुन पहुचाने में कितने तकलिफ होती इसलिए कुद्रक ने हाट को ऊपर की और रखाया और दिमाग को कुशिकाएं पतली रहा हो वो आपने अपनी जिंदिगी मोतार लिया तो आपकी लौटरी लग जाएगी हमारा दिमाग सोने से ठीक पहले जो सोचता है उसी विचार पर पूरी राद घुमता रहता है और जैसे कि मैंने ब्रेन वेवस वाले वीडियो में बताया था कि जादा तर लोग बेटा ब अपने बैट पर ही ध्यान वाली स्थिती में बैट जाएए अगर आपको नहीं पता कि ध्यान कैसे करते हैं तो कोई बात नहीं मैंने उस पर एक वीडियो बना रखा है ध्यान क्या है और 15-20 मिनट तक ध्यान करने और अपने दिमाग को पूरी तरीके से विचार शुन कर द दाएगी अब एक बार विच्सोचो की दिन में श्री 15-20 मिनट तक ध्यान करना आपकी जिंदिगी बदल सकता है तो पूरी रात की नीद जो अब ध्यान में बदल गई है वो क्या कर सकती है कुछ दिन तक यह करने से आपको खुद फर्क महसूस होगा थोड़ा सा भरसो हमारे हजारों साल पहले ही बता दी जिसे आज विज्ञान ने भी साबित कर दिये कि हमारे शास्त्रों ग्रंते और रिश्मिनी की बाते विज्ञान से एक दम आ गए पर हमें तो गुरू लोगों की आदत हो गया न जब हम सांस लेते हैं तब दिमाग के ऐसे हिससे लोकास क चोड़ते समय एक्टिवीटी कम हो जाती है यह हर एक सांश लेने और छोड़ने पर होती है अब होता हिए कि जब हम छोटी-छोटी सांस लेते तब दिमाग के लोकस को रुलस की एक्टिवीटी बढ़ जाती है और लोकस hypo activity हो जाती है जिसके चलते वह नुराड्रेनलाइन केमिकल अधिक मातरा में रिलीज करने लगते है जिसके चलते हमारी हाठ वेड़िज और स्ट्रेस बढ़ जाता है और ब्लर्ड में कॉटिजोल हार्मोन बढ़ जाता है और ये कॉटिजोल हार्मोन दिमाग की नियूरोंस क को मारने लगता है इसलिए जितनी छोटी सांसे होगी उतना इंततर नहीं दिमाग कमजर होगा इसलिए दिमाग को शांद करने के लंबी और यही सांस लेने को कहा जाता typ कोटितो हार्मोन संतुलन मात्रा में रिलीज होने लगता है और इसके बाद हमारा दिमाग धिरे-धिरे तेज होने लगता है इसलिए हमारे शास्तर ग्रंते और रिश्यमुने ने सांस के को इतना महत्विद्य जै जैसी की बसरी का प्रणायम सुर भेद्री चंदर भेद्री प्रणायम एचैट्रए हमारे शेरी में वही गर्श नजर्भ होता और इसी के कारण साथ हमारी गल्ट फेलिंग भी मर जाती है अगर आपको नहीं पता है कि यह गर्ड ब्रेंड क्या है और क्या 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 कर सकता है तो अब सर्च करके वीडियो देख सकते हैं पिर अगर यहाँ तक के आपने continue नहीं बिना किसी अदर सोचल मेडिया में जाये यहा तक यह पूरा वीडियो देखा तो आप मेल्ट पर टास्चिंग की सिकार नहीं हों लेकिन अगर आपने यहाँ तक की वीडियो देखते देखते अधर शोशल मीडिया पर जानों मानों शोना करने के लिए गये होगी तो बल टास्किंग का दिमाग पर क्या असर होता है यह जानना आपके लिए बहुत जरूरी है हम सबको पता है कि आज कल मल्टिपल टास्किंग एक दम आम हो गया है जिसकी खाते समय करें तब ही किसी का मैसेज आता है और आप उसका रिप्लाय करते और फिर से पढ़ाई करने के लिए बैठ जाते हैं तब इस चोटे से डिसलिबंस के कारण फिर से पढ़ाई पर ध्यान के इत्रिद करने के लिए हमारा दिमाग को तीस मिल्ट 15 सेकेंड का समय लगता है एक स option को भी 15 पॉइंट तक गिरा देता है इसका मतलब multiple टास्किंग दिमाग को कमजोर करने के साथ साथ बेफकू भी बना देता है तो आज ही शपत लो कि जब भी मैं शौर्च करने जाऊंगा तब मोबाइल की भी नहीं जाऊंगा तेजवाज में म्योजिक सुनने से क्या होता है प्रिया एयरफोन या हैडफोन पर तेजवाज से म्योजिक सुनने से हमारी कानों की सुनने की शंकता कम हो जाती है वह सुनने और देखने के बाद समझने का काम हमारा दिमाग करता है ऐसे में कम सुनाई देने पर दिमाग पर जरूरत से जादा प्रेशार आता है और दिमाग कमजोर होने की समझाना बढ़ जाती है सर डग कर सोना मुझे पता है ये भी आपको नॉर्मल लग रही होगी लेकिन जब हम पूरा कंबल ओड़कर सोते हैं तब कंबल के अंदर कार्बों डायुकसाइड बढ़ जाती है और ऑ गलत है क्योंकि अमिताब बच्चे नरेंद्र मोदी और रतन टाटा और ऐसे कई ऐसे बड़े बड़े नाम की हैं जिसकी उम्र साथ साल से जादा होने के बाद भी आज भी अपने फिल्ड में नंबर वन है कैलिफॉनिया विश्विद्याले के नियूरोलोजिस जॉर्ज ब वस्था यही होती है जिक यूma waNI नियूरोलोजिस रोबाको कोवेजा ने एक इनसान की दिमाग के उम्रे के साथ कैसे असर होता है यह जानने के लिए कर दिया स्किया नियृरोलोजिस रोबाको कवेजा ने तीन समों बनाए पहले समूं में यूजरोष 25 वर्ष के लोगो को शामिल किया जो उम्र बढ़ने के बाद भी अपने बुद्धियों और शारिक रूप से युवाओं को टक कर देते हैं इसके बाद जो बाटों ने इन तिनों समों के लोगों को कुछ क्रेटिव और बौद्धिक शम्ता वाले सवाल कि आपको यकिन ही होगा कि इन सवालों क का सबसे अच्छे तरीके से जवाब तिसरे समों के लोगों ने दिया जिसमें से 95 और 65 वाले के लोग शामिल थे जो उम्र बढ़ने के साथ ही दिमाग के एक बराबर यूस करते थे इन अभ्यास से यह साबित हो गया है कि साथ साल की उम्र के बाद भी अगर दिमाग का इस् जड़ा शाप होगा आई होब कि आपको आपकी सवाल कमजोर दिमाग को तेस कैसे मनाए का जवाब मिल गया होगा अगर वीडियो थोड़ा से भी अच्छा लगा हो तो लाइक करके हमें मोटिविशन करिए और कमेंट करके बताए कि वीडियो कैसे लगा और ऐसे ही जड़ा